Hello friends, welcome to my channel Apni Rasoi.
आज हम बनाएंगे Mango Rice. तो एक बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ही टेस्टी Ricerecipe है और इसके साथ आपको दाल या सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये अपने आप में एक कंप्लीट मील है। इसे आप लंच में भी बना सकते हैं, डिनर में भी बना सकते हैं। तो अभी आम का सीज़न है तो एक बार इस Mango Rice को बनाना तो बनता है। और बैचलर्स के लिए भी ये एक परफेक्ट रेसिपी है क्योंकि झटपट से बन जाती है बहुत ही कम टाइम में। तो चलिए Mango Rice बनाना शुरू करते हैं, देखते हैं इसे कैसे बनाई जाती है। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पके हुए चावल। तो आप चावल को प्रेशर कुकर में या फिर तसली में किसी में भी बना लीजिए पहले। उसके बाद लेंगे हम आधी कटोरी मूंगफली। आधी कटोरी मैंने लिया है फ्रेश ग्रेट किया हुआ नारियल, ऑप्शनल है, आप ले भी सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। दो छोटी साइज का मैंने यहाँ पे कच्चा आम लिया है, तो इसे छील के ग्रेट कर लेंगे। साथ ही तीन हरी मिर्च ली है, इसे भी बीच से कट कर लेंगे। तड़के के लिए मैंने लिया है थोड़ी सी चना दाल, उड़द दाल, राई और थोड़े से कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता आपको ड्राई लग रहे होंगे लेकिन ये ड्राई नहीं है, थोड़े से फ्राई किए हुए हैं क्योंकि बहुत जगह पे इजीली कड़ी पत्ता नहीं मिल पाता है। तो इसे फ्राई करके रख लेंगे तो काफ़ी लंबे टाइम तक ये ठीक रहता है। तो मूंगफली को पहले भून लेंगे। और कोई ज़रूरी नहीं है कि राइस जो है बासमती राइस हो या फिर कोई स्पेशल राइस हो, कोई ऐसा कुछ नहीं है। डेली जो आप बनाते हो वही राइस ले लीजिए। तो एक कढ़ाई में बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डाल के मूंगफली को पहले भून लेंगे लो मीडियम फ्लेम पे। तो इस Ricerecipe में मूंगफली अच्छा लगता है बीच बीच में खाना, क्योंकि इसमें ऐसे भी कुछ सब्जियां नहीं डलती हैं, तो इसलिए मूंगफली डालते हैं हम लोग। मूंगफली का टेस्ट अच्छा आता है इस Mango Rice में। तो ये भुन गई है मूंगफली, तो इसे प्लेट में निकाल लेंगे और फिर से इसमें दो चम्मच हम कुकिंग ऑयल डालेंगे। जो भी आप कुकिंग ऑयल खाते हो वो डाल दें। ऑयल के गर्म होती है इसमें हम ये सारा तड़का डाल देंगे और तड़के को हल्का सा भुनना है, बहुत ज़्यादा लाल नहीं कर देना है, नहीं तो ये दाल जो है फिर वो खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो थोड़ा सा मतलब दाल जब कलर चेंज कर ले उतना भुनना है हमें। हरी मिर्च भी डाल देंगे और साथ में भून लेंगे। तो यहाँ पे आप थोड़ी देर तड़के को ढक दीजिएगा क्योंकि कभी-कभी राई और मिर्ची जो है ऐसे चेहरे पे पड़ जाती है, तो थोड़ा सा ढक दीजिए। तो ये देखिए भुन गई है ये तड़के वाली सारी चीज़ें। तो अब हम इसमें ये ग्रेट किया हुआ आम डाल देंगे। तो आम कितना डालना है ये मतलब इस पे भी डिपेंड करता है कि आम जो है बहुत ज़्यादा खट्टा है या नॉर्मल है। बहुत ज़्यादा खट्टा होगा तो थोड़ा कम डालेंगे, क्योंकि ये Mango Rice बहुत ज़्यादा खट्टा भी नहीं होना चाहिए, हल्का खट्टा अच्छा लगता है। मतलब हल्का खट्टा, तीखा, नमकीन, मतलब टोटली ये बहुत ही अच्छा लगता है ये राइस।
तो ये जब हल्का सा भुन जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे वो ग्रेट किया हुआ कोकोनट और उसे भी साथ में भून लेंगे। कोकोनट का टेस्ट भी अच्छा लगता है इसमें, अगर आपके पास है तो डाल दीजिए। तो इसे भी साथ में भून लेंगे थोड़ी देर। तो बहुत ज़्यादा इसमें कुछ नहीं डलता है, लेकिन फिर भी ये राइस जो है बहुत ही टेस्टी लगता है। तो थोड़ा सा भुनने के बाद इसमें आधी छोटी चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर, क्योंकि मिर्च जो मैंने डाला है हरी मिर्च वो ज़्यादा तीखा नहीं है। तो अब इसे हल्का सा भून लेंगे, पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, ये मैंगो के साथ ही अच्छे से भुन जाएगा। तो बस एक मिनट तक इसे हम भून लेंगे। तो ये अच्छे से भुन गया है। तो अब इसमें हम चावल मिक्स कर देंगे और इसे अच्छे से हम चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो मैंने पहले भी अपने चैनल पे बहुत सारी Ricerecipe शेयर की है, वेजिटेबल राइस, चटनी राइस, तो आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और ये भुनी हुई मूंगफली भी डाल देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये देखिए झटपट से आपका ये Mango Rice बन के तैयार हो गया है। तो बस इसे ठंडा ना होने दें, गर्मा गर्म सर्व करें। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे प्लेट में। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। ये देखिए Mango Rice बन के तैयार हो गया। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Bye bye.